नमस्कार, स्वागत है आपका सिद्धि योगा में। मैं हूं योगाचार्य तारा दत्त और सिद्धि योगा की तरफ से आप लोगों के लिए लेके आया हूं yoga for Men Fertility. ये सीक्वेंस स्पेशली डिजाइन है मेंस फर्टिलिटी के ऊपर। इस सीक्वेंस को कुछ इस तरह से डिजाइन किया गया है कि जिसके द्वारा आपके पेल्विक फ्लोर में ब्लड का फ्लो बढ़ेगा और प्रैक्टिस के दौरान आपके जो रिप्रोडक्टिव जो ऑर्गन्स हैं उस वो स्टिमुलेट होंगे। इसके अलावा ये आपको एक मेंटल रिलैक्सेशन भी देगा, आपका स्ट्रेस दूर करेगा, क्योंकि अगर आप मेंटली बिजी रहते हैं या फिर आप बहुत ज़्यादा चिंता तनाव से घिरे हुए हैं, चिड़चिड़े रहते हैं, परेशान रहते हैं, आपको बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है, तो ऐसे में आपकी रिप्रोडक्टिव हेल्थ पे इफेक्ट पड़ता है। तो ये जो प्रैक्टिस है ये आपके लिए फुल पैकेज होने वाली है जिसको आपने डेली प्रैक्टिस करना है ताकि आपको कम से कम समय में अधिकतम लाभ इसका मिल पाए। ध्यान देंगे दोस्तों, ये जो सीक्वेंस है ये 16 से 35 साल के लोगों के बीच के लिए बनाया गया, उनके लिए ये सुटेबल है। इसके अलावा और विशेष चीज जो आपको ध्यान देनी है कि जिन लोगों की कोई पुरानी मेडिकल हिस्ट्री नहीं या अभी करंटली किसी मेडिकेशंस के ऊपर नहीं है और या फिर कोई सर्जरी अभी रिसेंटली नहीं हुई या पास्ट में ऐसी कोई मेजर सर्जरी नहीं हुई थी और जो अभी फिट है, जिन्हें कोई भी किसी भी तरह की प्रॉब्लम नहीं है, कोई भी लाइफस्टाइल डिसऑर्डर नहीं है, ये उन लोगों के लिए सुटेबल है, उनको ध्यान में रख करके बनाया गया है। तो चलिए करते हैं इस प्रैक्टिस की शुरुआत। अभ्यास के लिए आपको किसी भी सुखात्मक स्थिति में या ध्यानात्मक स्थिति में बैठ जाना है। अपनी योग मैट को तैयार कर लें। सबसे पहले आपको अपने पैरों को खोलना है और अच्छे से शेक कर लेना है ताकि ब्लड का सर्कुलेशन आपके लोअर बॉडी की तरफ बढ़ने लगे। अच्छे से शेक कर लें पैरों को, इस तरह से ऊपर नीचे पटक करके भी शेक कर लें। बहुत अच्छे। अब यहां से वापस हम लोग पलती मार करके बैठ जाएंगे। ध्यान देंगे यहां पर हमारी सिट बोन ग्राउंडेड होनी चाहिए। उसके लिए अपने हिप्स को हल्का सा पुल करना है आपने। दोनों सिट बोन आपकी इवनली ग्राउंडेड है। स्पाइन को स्ट्रेट रखेंगे। फिर हाथों को बगल पे फैला लेंगे। श्वास को भरते हुए हाथों को बगल से ऊपर लेके जाएंगे, हथेलियों को मिलाएं और अंगूठे को देखें। फिर यहां से श्वास को छोड़ते हुए शरीर को दाहिनी तरफ मोड़ें और अपने बाएं हाथ को दाहिने थाई पे हुक करेंगे, दाएं हाथ को पीछे लेके जाएं, यानी कि राइट आर्म को पीछे लेके जाएंगे और ट्विस्ट करेंगे। फिर वापस से श्वास को भरते हुए दोनों हाथ ऊपर ले जाएंगे, हथेलियों को मिलाएंगे, श्वास को छोड़ते हुए यही ट्विस्ट आपको अपने लेफ्ट साइड को करना है, यानी कि दाएं हाथ को बाएं थाई पे हुक करना है और बाएं हाथ को पीछे लेके जाना है, ट्विस्ट करना है।
फिर से वापस श्वास को भरते हुए हाथों को नमस्कार की स्थिति मिलाएंगे, अंगूठे को देखेंगे, श्वास को छोड़ते हुए अपने लेफ्ट हैंड को राइट थाई पे हुक करेंगे, राइट आर्म पीछे जाएगा और ट्विस्ट करेंगे। फिर श्वास को भरते हुए वापस से बीच में आ जाएंगे। अब अपोजिट करेंगे श्वास को छोड़ते हुए। अब इस बार हमने राइट हैंड को अपने लेफ्ट थाई पे हुक किया, लेफ्ट हैंड को पीछे लेके गए और ट्विस्ट किया। बहुत अच्छे, एक बार और श्वास को भरते हुए हाथ ऊपर, श्वास को छोड़ते हुए राइट साइड को ट्विस्ट करेंगे, श्वास को भरते हुए हाथ ऊपर, श्वास को छोड़ते हुए एक जेंटल ट्विस्ट हम लोग लेफ्ट साइड को करेंगे। बहुत अच्छे, श्वास को भरते हुए वापस से हाथ ऊपर लेके जाएंगे और श्वास को छोड़ते हुए हाथ बगल से नीचे लेके आ जाएंगे। अब यहाँ पे अपने हाथों को कंधों के ऊपर रख लें। हम लोग शोल्डर रोटेशन करने जा रहे हैं। श्वास भरेंगे यहाँ पर, श्वास को छोड़ते हुए हाथ आगे की तरफ आ जाएंगे। इस तरह से ये प्रक्रिया आपकी चलती रहेगी। श्वास को भरते हुए हाथ खोलेंगे और छोड़ते हुए हाथ आगे आएंगे। अब यहां से अपोजिट डायरेक्शन में हाथों को रोटेट करवाएंगे। मूवमेंट आपने बहुत ज़्यादा तेज नहीं करना है और ना ही बहुत ज़्यादा स्लो करना है। एक फ्लो में मूवमेंट को लाएंगे और ब्रीदिंग के साथ करते रहें। श्वास को भरते हुए हाथ फैलाते हैं हम लोग, श्वास को छोड़ते हुए हमेशा कोहनियों को पास लाते हैं और चेस्ट को क्लोज करते हैं। बहुत अच्छे। चलिए अब धीरे से हाथों को नीचे रख लेंगे। यहां से हमने अपने पैरों को खोल लेना है, बहुत ज़्यादा फैलाना नहीं है पैरों को, आपने शोल्डर लेंथ से थोड़ा सा ज़्यादा खोलना है। और ध्यान देंगे कि आपके जो फीट हैं, जो आपके पंजे हैं, वो फ्लेक्स रहें। और जब पैरों को आप देखें तो आपका जो पैर का ऊपरी हिस्सा यानी कि जो टॉप ऑफ द थाई है, top of knee, top shin bone और जो सेकंड टो है, ये सब आपका एक सीध में रहेगा सीधा। इस तरह से ये स्थिति आपकी बननी चाहिए। पैर ऐसा बाहर को लुढ़का नहीं रहेगा या अंदर को नहीं लुढ़का रहेगा, एक्टिव रहना चाहिए, अलाइव रहना चाहिए, एकदम डेड नहीं पड़ा होगा पाँव। तो ये एक्टिवेशन आपको बनाना है। एडी को प्रेस करना है, बैक ऑफ द थाई को नीचे प्रेस करना है, क्वाड्स को ऊपर को पुल करना है, नी कैप को करना है। एंगेजमेंट आपको नीचे से बना के लाना है। इसके साथ ही आपको अपनी हिप मसल्स को अंदर की तरफ को स्क्वीज करना है, जैसे कि हम लोग बोलते हैं योग में मूल बंद लगाना, इस तरह का भी आप कर सकते हैं यहाँ पर, या फिर नॉर्मली अपनी जो आपकी हिप मसल्स हैं उनको अंदर की तरफ को स्क्वीज करें। फिर यहाँ से जो प्रैक्टिस है वो कुछ इस तरह से है कि आपको हाथ सामने लेके जाना है इस तरह से सेंटर पे, और श्वास को छोड़ते हुए हल्का सा आगे को झुकना है जितना आप झुक सकते हैं, बैक को सीधा करते हुए। श्वास को भरते हुए वापस से सेंटर पर आएंगे, स्पाइन लिफ्ट करेगी, चेस्ट अप होगी। श्वास को छोड़ते हुए फिर हम लोग आगे को झुकेंगे जितना झुक सकते हैं। चलिए मेरे साथ में इस प्रैक्टिस को दोहराते रहें। श्वास को भरें, चेस्ट को लिफ्ट करेंगे, शरीर सीधा, श्वास को छोड़ते हुए आगे को स्ट्रेच करवाएंगे। श्वास को भरते हुए ऊपर, श्वास को छोड़ते हुए आगे को स्ट्रेच करवाएंगे। श्वास को भरते हुए ऊपर, श्वास को छोड़ते हुए आगे को स्ट्रेच कराएंगे। फिर से श्वास को भरते हुए ऊपर, छोड़ते हुए आगे। बहुत अच्छे करते रहें। श्वास भरें, श्वास छोड़ें, श्वास भरें, श्वास छोड़ें, श्वास भरें, श्वास छोड़ें, श्वास भरें, श्वास छोड़ें। बैक को सीधा रखना, जब भी आप आगे को झुक रहे हैं तो आपको पूरा ऐसे नहीं होना, तिरछा जितना हो सकता है बैक को सीधा रखना। श्वास भरें, श्वास छोड़ें, श्वास भरें, श्वास छोड़ें। बहुत अच्छे, श्वास भरें, श्वास छोड़ें, एक बार और श्वास भरें और श्वास छोड़ें, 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 जितना छोड़ सकते हैं। रुकेंगे यहाँ पर, होल्ड करेंगे, five count, one two three four five. श्वास को भरेंगे और धीरे से ऊपर आएंगे, पैरों को पास में ले आए। आप चाहें तो पैरों को यहाँ पर शेक कर सकते हैं। मैं आपको आगे की प्रैक्टिस का डेमो दे देता हूँ, ध्यानपूर्वक देखिएगा, फिर आप मेरे साथ प्रैक्टिस को दोहरा सकते हैं। प्रैक्टिस कुछ इस तरह से है कि आपको पीठ के बल लेटना है। लेटने के बाद आपको अपने हाथों को अपने सिर के ऊपर लेके जाना है इस तरह से। फिर यहां से अपनी कोर मसल को इंगेज करना है, यहां से ये मसल्स को टाइट करना है एकदम से, और आपने सीधे ऊपर उठ करके आ जाना है। हाथों का एक फ्लो लेना है, यहां से हाथों का मोमेंटम लेना है, इसके सहारे से आप ऊपर आ जाएंगे। श्वास को भरा, श्वास को रोका और धीरे से ऊपर आ गए इस तरह से। हाथ हमने फिर ऊपर को खींचने हैं और फिर श्वास को छोड़ते हुए आगे को झुकना जितना हम झुक सकते हैं। फिर वापस से हमने श्वास को भरा और हम लोग पीठ के बल लेट गए। मैं एक बार ये और अच्छे से दिखला देता हूँ, ध्यानपूर्वक देखिएगा। यहाँ से हमने हाथों का मोमेंटम लेना है और इसके मोमेंटम के साथ में हमने बॉडी को ऊपर को लिफ्ट करना है, कुछ इस तरह से ये। फिर श्वास को छोड़ते हुए आगे को झुकना है, जितना झुक सकते हैं झुकेंगे। फिर श्वास को भरते हुए हाथों को ऊपर लेके जाएंगे और फिर यहाँ से स्पाइन को राउंड शेप में लाते हुए पीछे को लुढ़कते चले जाएंगे। यदि आप ऐसे नहीं कर पाते हैं तो आप हाथों का सहारा लें, हाथ पीछे लेके जाएं और फिर अपनी कोहनियों को रखें इस तरह से एक एक करके और फिर धीरे धीरे पीठ के बल लेट जाएं। ज़रूरी नहीं है कि आपने मेरी स्पीड को फॉलो करना है, आप अपने शरीर और कंडीशन के हिसाब से भी प्रैक्टिस की स्पीड को कम कर सकते हैं, उसे मॉडिफाई भी कर सकते हैं। जैसे कि अगर आप यहाँ से इस तरह से नहीं आ सकते हैं तो आपको क्या करना है, यहाँ पर लेटने के बाद आपने किसी भी एक पैर को मोड़ लेना है और फिर शरीर को पलटा देना है इस तरह से तिरछा। तिरछा पलटाने के बाद हाथ का सहारा लेते हुए तुरंत उठ करके आ जाएं, पैर को सीधा करें और हाथ ऊपर। जब आप नीचे को जा रहे हैं, जैसे ये फॉरवर्ड कर लिया, आप वहां से वापस जा रहे हैं तो इसी तरह से पैर को मोड़ा और तिरछा होना है और फिर लेट जाना है। तो इस तरह से आप अपने शरीर के अनुसार प्रैक्टिस को बदल के कर सकते हैं। रेडी? चलिए तैयार हैं साथ में करने के लिए। लेट जाएंगे पीठ के बल, हाथ और पैरों को स्ट्रेच करेंगे, श्वास भरेंगे, कोर को एक्टिव करेंगे, श्वास रोकें और ऊपर आए।
हाथ ऊपर को खींचेगा और फिर श्वास को छोड़ते हुए आगे को झुकेंगे जितना झुक सकते हैं पश्चिमोत्तानासन की स्थिति। जरूरी नहीं पैर को पकड़ना है, जितना आप झुक सकते हैं झुके। फिर श्वास को भरेंगे, धीरे से ऊपर आएंगे, स्पाइन को राउंड शेप में लेकर के जाएंगे, पेट अंदर को स्क्वीज होगा, कोर एक्टिव होगी और पूरा फिर लेट जाएंगे हाथ ऊपर। यदि ऐसे नहीं कर सकते, जैसे मैंने आपको पहले बताया था डेमो के दौरान, वैसा कर लें, या फिर आप वीडियो को पीछे लेके जाएं और वहां से पहले सीख लें दोबारा से और फिर करें। रेडी अगेन, चलिए श्वास को भरते हुए धीरे से ऊपर, कोर को इंगेज करते हुए आए, श्वास रोकेंगे और फिर श्वास को छोड़ते हुए आगे को झुक जाएंगे। फिर श्वास लेंगे, धीरे से ऊपर आ जाएंगे, श्वास रोकेंगे और धीरे से पीछे को लुढ़केंगे और श्वास को छोड़ेंगे, पीठ के बल लेट जाएंगे। बहुत अच्छे, चलिए फिर से करेंगे। श्वास भरें, श्वास रोकें, कोर को इंगेज करेंगे और कम अप, ऊपर आ जाएंगे। श्वास को छोड़ते हुए आगे को झुकेंगे, श्वास को भरते हुए धीरे से ऊपर, श्वास को रोकें, पीछे को लुढ़केंगे और लेटने के बाद हाथ ऊपर, श्वास छोड़ेंगे। एक बार और, श्वास भरें, कम अप, श्वास को छोड़ें, आगे को झुकेंगे, श्वास भरें आप, श्वास छोड़ें, पीछे को लुढ़क जाएंगे। बहुत बढ़िया। अब हाथों को शरीर के बगल पे ले आए, पैरों को खोल लें, आंखों को बंद करके कुछ क्षण इसी तरह शवासन में रेस्ट कर सकते हैं। यहाँ पर बहुत छोटा सा यहाँ पर आपको शवासन मिलेगा, क्योंकि हमें प्रैक्टिस को अभी आगे बढ़ाना है, काफ़ी कुछ प्रैक्टिस करनी है। तो लगभग पाँच सेकंड तक आप रेस्ट कर सकते हैं अभी यहाँ पे, और उसके बाद आपने राइट साइड को पलट करके ऊपर बैठ जाना है। ऑलराइट, तो रेस्ट के बाद आपको पलट करके ऊपर बैठ जाना है और अपने पैरों को वापस से फैला लेना है। इस बार आपके पैर ज्यादा फैलेंगे पहले से, आपके फीट फ्लेक्स रहेंगे, आपको हील को प्रेस करना है, आपका बैक ऑफ द थाई, ये वाला जो हिस्सा होता है थाई के नीचे वाला, ये नीचे को प्रेस करेगा, क्वाड्स को पुल करेंगे, नी कैप को पुल करके रखेंगे, स्पाइन को जितना हो सकता है आपने सीधा रखना है। आप जो प्रैक्टिस है उसे देख करके समझ लें, बहुत सिंपल है। आपको अपने दोनों हाथों को राइट साइड को लेके जाना है, श्वास को भरना है, श्वास को छोड़ते हुए आपने झुकना जितना झुक सकते हैं, फिर श्वास को भरते ऊपर आना है, लेफ्ट को टर्न करना है बॉडी को, और श्वास को छोड़ते हुए जितना झुक सकते हैं झुकेंगे। इस तरह से ये प्रैक्टिस आपकी चलती रहेगी। रेडी, तैयार है? डायनामिकली हम लोग मूव करेंगे, स्लो मूवमेंट नहीं है, थोड़ा डायनामिक है। तैयार हो जाए, श्वास को भरें, स्पाइन सीधी रहेगी। यदि आपकी स्पाइन सीधी नहीं हो पा रही है तो नीचे से कुशन लगा के बैठे हैं। श्वास को छोड़ते हुए राइट साइड को झुकेंगे, श्वास को भरते ऊपर आएंगे, श्वास को छोड़ते हुए लेफ्ट को। बहुत अच्छे, श्वास भरें, श्वास छोड़े राइट, श्वास भरें आप, श्वास छोड़े लेफ्ट। बहुत अच्छे, continue, right left, right left, right left, right left, right left. एक बार और, राइट लेफ्ट। बहुत अच्छे, धीरे से ऊपर आ जाएंगे और फिर धीरे से अपने पैरों को अंदर की तरफ लेकर के आ जाएंगे। अब चाहें तो यहाँ पर पैरों को अच्छे से शेक कर सकते हैं। इसके बाद हम लोग करने जा रहे हैं अर्ध मत्स्येंद्र आसन, half lord of the fish pose. इस आसन को करने के लिए आपने अपने दाहिने पैर को मोड़ना है और इसे उठा करके अपने बाएं पैर के बगल पर रखना है। अब इसकी पैरों की दो स्थितियां दिखलाई देती हैं, एक हो गया पांव सीधा और दूसरा क्या है, हम दूसरे वाले पांव को यानी कि लेफ्ट लेग को इस तरह से मोड़ देते हैं जो राइट हिप के नीचे पे आता है। तो इस तरह से दो विधियां हैं, आप इन दोनों विधियों में से कोई भी एक विधि चुन सकते हैं जो भी आपको कंफर्टेबल लगता है। पांव मोड़ने वाली विधि में आने के लिए और भी आसान तरीका मैं आपको बतला देता हूं कि यहां से आप पहले अपने बाएं पांव को मोड़ करके ले आएं, फिर अपने दाहिने पैर यानी कि राइट फुट को उठा करके लेफ्ट थाई के बगल पे ले आएंगे इस तरह से। और ये जो आपकी लेफ्ट हील है ये आपके राइट हिप को हल्का सा सपोर्ट दे रही है, बैक स्ट्रेट हो जाएगी। तो दोनों में से कोई भी एक विधि चुन सकते हैं। अब यहां पे आपने क्या करना है, श्वास को भरते हुए अपने लेफ्ट आर्म को ऊपर उठाना है, श्वास को छोड़ते हुए हल्का सा आगे को झुकना है और फिर एल्बो को मोड़ते हुए अपने पैर को हग कर लेना है। फिर अपनी स्पाइन को सीधा करना है, पैर को जितना पास लेकर के आ सकते हैं लेके आए, स्पाइन को जितना लिफ्ट कर सकते हैं लिफ्ट करें। फिर अपने राइट आर्म को पीछे लेके जाना, फिंगर आपकी कप शेप में आएगी। श्वास को भरना है जितना हो सकता है, अपनी उंगलियों को प्रेस करते हुए अपनी स्पाइन को ऊपर को लिफ्ट करना है। श्वास को छोड़ते हुए धीरे धीरे अपने पैर को पेट की तरफ को खींचें और अपने चेस्ट को पीछे की तरफ को रोटेट करवाते जाएं और फिर सिर को। गर्दन आपके तिरछी नहीं होनी चाहिए ट्विस्ट के दौरान, ना इस तरह से तिरछी होगी ना इस तरह से झुकेगी, एकदम से सीधी होनी चाहिए और फिर टर्न करना है। यदि सीधी रख करके टर्न नहीं कर पा रहे हैं तो सामने को ही देखें, गर्दन को पीछे ना ले जाएं या फिर साइड को देखें। आराम से श्वास लें। इस आसन में पेट दबा रहता है तो श्वास लेना थोड़ा सा कठिन होता है, इसलिए यहां पर शैलो ब्रीदिंग करनी चाहिए। बहुत अच्छे, आपकी ब्रीदिंग चलती रहेगी। कुछ क्षण यहां पर रुकना है आपने ताकि इस आसन का जो इफेक्ट है वो आपकी बॉडी में आने लगे। आप इसको करने के बाद आपने सामने को देखना है, श्वास को भरते हुए अपने लेफ्ट आर्म को ऊपर उठाना है, राइट को उठाना है, श्वास को छोड़ते हुए हाथ नीचे। अब हम लोग पैरों को बदल देते हैं। अब हमारा जो आ, पहले जो मुड़ने वाला पांव है वो है हमारा राइट, और फिर जो इस तरह से ऊपर से आएगा वो है लेफ्ट। अगर आप पैर सीधा करके कर रहे हैं तो राइट लेग स्ट्रेट रहेगा, अभी लेफ्ट लेग बेंड होगा इस तरह से। ऑलराइट, अब यहां पे हमने पहले की तरह ही श्वास को भरते हुए राइट आर्म को ऊपर उठाया, श्वास को छोड़ते हुए आगे हल्का सा झुके हैं, कोहनी को मोड़ा, एल्बो बेंड करनी है और पैर को हग कर लेना है। इसमें और भी डीप जाने के लिए इसका एक और तरीका होता है कि आप यहां हग ना करके इस तरह से आप एल्बो को हुक कर सकते हैं। इस आसन की बहुत सारी स्टेजेस हैं और भी एडवांस स्टेजेस हैं। फिलहाल आप चाहें तो इसको यहाँ पर हुक कर सकते हैं, अगर आप कर पाएँ, नहीं तो हक कर लें, तो आपका बेनिफिट बढ़ जाता है जब आप हुक करते हैं। और अपने बाएं हाथ को पीछे ले जाएं, लेफ्ट आर्म को पीछे लेके जाना, फिंगर कप शेप में, श्वास को भरते हुए उंगली को प्रेस करें, स्पाइन को लिफ्ट करें, लिफ्ट करें थोड़ा और ऊपर। अब श्वास को छोड़ते हुए अपने लेफ्ट लेग को अपनी चेस्ट की तरफ को खींचें, बैली की तरफ को खींचें और चेस्ट को पीछे की तरफ को रोटेट करवाते चले जाएं और पीछे को देखें। यदि गर्दन सीधी नहीं हो रही है तो साइड को देखें या फिर सामने को देखें। होल्ड करेंगे, ब्रीदिंग आपकी चलती रहेगी। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि यहाँ पर डीप ब्रीदिंग लेना इतना आसान नहीं होता है, इस इसीलिए यहाँ पर शैलो ब्रीदिंग रिकमेंडेड होती है, या फिर हम कहते हैं अपर चेस्ट ब्रीदिंग कीजिए। बहुत अच्छे। अब इस ब्रीदिंग के बाद आपने सिर को सामने की तरफ लेके जाना है, राइट आर्म को ऊपर उठाना है, फिर लेफ्ट को उठाना है, श्वास को छोड़ते हुए हाथ बगल से नीचे। अब आपको पीठ के बल लेटना है, तो यहां से हम लोग पीठ के बल लेट जाएंगे। प्रैक्टिस के इंस्ट्रक्शन ध्यानपूर्वक सुनना। आपने पीठ के बल लेटने के बाद पैरों को हिप डिस्टेंस में खोलना। हम लोग करने जा रहे हैं सेतु बंधासन। अगर आप योग अभ्यासी हैं तो इस आसन का नाम आपने अवश्य ही सुना होगा। पैर आपके हिप डिस्टेंस से खुले हैं, हाथ आपके शरीर के बगल पे हैं, शोल्डर्स आपके पीछे की तरफ को रोल बैक हो रहे हैं। पैरों को प्रेस करें, हथेलियों को भी आपने प्रेस करना है। श्वास को भरते हुए अपने बटक्स को रोल करते हुए आपने उठाना है ऊपर को। टेलबोन आपकी हल्की सी टक इन होगी। अपने अपने हाथों की उंगलियों को पीठ के पीछे बांधना है और अपने शोल्डर्स को पीछे की तरफ को रोल करवाना है एक एक करके। और फिर अपने शोल्डर्स को प्रेस करना है और अपने पैरों को, पंजों को भी प्रेस करना है। फीट प्रेस होंगी आपके, और जितना हो सकता है अपने हिप्स को ऊपर उठाने का प्रयास करें। बहुत अच्छे। इस स्थिति में आने के बाद आपने अपने गर्दन को राइट और लेफ्ट को नहीं मोड़ना, इसका ध्यान रखें। स्क्रीन की तरफ ना देखें या फिर पूरा उठ करके एक बार अभ्यास को समझ लें फिर करें। इस स्थिति में आने के बाद गर्दन को ना पलटाएं। रुकेंगे यहाँ पर, होल्ड करेंगे five count, one two three four five. बहुत अच्छे। धीरे से अपने हिप्स को नीचे ले आएंगे, शोल्डर्स को भी बाहर को खोल देंगे और गर्दन को भी एडजस्ट कर लें, सिर को एडजस्ट कर लें। पैरों को मोड़ करके चेस्ट की तरफ लाएंगे, श्वास भरेंगे, श्वास को छोड़ते हुए पैरों को चेस्ट की तरफ खींचें, आंख को बंद करके स्ट्रेच करना। बहुत ही आनंद आएगा, आपकी पीठ में एक बहुत ही अच्छा सा स्ट्रेच यहाँ पर आपको महसूस होगा। बहुत सुंदर। श्वास और प्रश्वास आपका यहाँ पर चलता रहेगा। आराम पूर्वक लंबा धीमा गहरा श्वास लें, लंबा धीमा गहरा श्वास छोड़ें। अब इसके बाद आपने अपने पैरों को नीचे लेके जाना है। हम लोग पलट करके पेट के बल लेटने जा रहे हैं, तो यहां से आपने पेट के बल लेट जाना है।
माथे को जमीन से रख लें। हम लोग करने जा रहे हैं भुजंगासन। पैर आपके हिप डिस्टेंस पे खुलेंगे, मिलाना नहीं है, हिप डिस्टेंस पे खोलना है और हिप डिस्टेंस से बहुत ज़्यादा भी नहीं फैलाना है। हिप डिस्टेंस के आसपास ही खोल करके रखना है आपने। अपने फीट को पीछे को स्ट्रेच करवाएं, बटक्स को रोल करें ताकि प्यूबिक बोन को आप प्रेस कर पाएं नीचे को। हाथ आपके अपर चेस्ट के बाद पास में होंगे और आपकी जो एल्बोज हैं वो बॉडी से सटी हुई रहेगी। शोल्डर्स आपके पीछे की तरफ को रोल बैक रहेंगे। यहाँ से पैरों पे पहले एंगेजमेंट बना के रखें, ध्यान दें, फिर श्वास को भरते हुए हथेलियों पे दबाव बनाएं और धीरे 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 अपनी चेस्ट को ऊपर उठाएं। शोल्डर्स आपके पीछे की तरफ को रोल बैक हो रहे हैं, चेस्ट सामने को और सामने को देखें, स्माइल दें, रुके रहेंगे। जितना आप ऊपर उठ सकते हैं उतना ही उठें। अगर आप थोड़ा ऊपर आ सकते हैं उतना ही आए, थोड़ा और ऊपर आ सकते हैं आए। यदि आपकी नाभि चार इंच जमीन से ऊपर उठ जाती है तो उतना लेके आए, नहीं तो नीचे रहे। रुके रहेंगे, आराम से श्वास प्रश्वास लेते रहें। लंबा धीमा गहरा श्वास प्रश्वास चलता रहेगा। बहुत अच्छे, अब धीरे से नीचे को आ जाएंगे। माथे को जमीन पर रख देंगे, हाथों को भी रिलैक्स कर लें। इसी अभ्यास को हम लोग एक बार और दोहराने का प्रयास करेंगे। तो चलिए तैयार हो जाएं। हथेलियों पे प्रेशर बनाएं, पैरों को अच्छे से पीछे को खींचें, बटक्स को रोल करें, प्यूबिक बोन को प्रेस करें, श्वास को भरते हुए धीरे से चेस्ट को ऊपर उठाएंगे, शोल्डर्स को रोल बैक करवाएंगे और सामने को देखेंगे, रुकेंगे, धीमा धीमा श्वास लेते रहें। अब धीरे से नीचे को आ जाएंगे। बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया। अब यहां से आपने अपने हाथों को सामने की तरफ स्ट्रेच करवाना है। हम लोग करने जा रहे हैं यहाँ पर सलभासन का अभ्यास। सलभासन के लिए पहले आपने हाथों को सामने को स्ट्रेच करवाना है, पैरों को पीछे को एक अच्छा सा स्ट्रेच अपने हाथ और पीठ पे दें, पैरों को भी स्ट्रेच करवाएं और उसके बाद फिर अपने हाथों को शरीर के बगल पे ले आएं, हथेलियां ऊपर की तरफ, पंजों को पीछे को स्ट्रेच करेंगे। पंजों को अब यहाँ पर आप मिला सकते हैं आप चाहें तो। श्वास को भरते हुए धीरे से सिर को उठाएंगे, पैरों को ऊपर उठाएंगे, हाथों को ऊपर उठाएंगे और सामने को देखेंगे। ये हमारा सलभासन लोकस्ट। होल्ड करेंगे और धीरे से फिर नीचे आ जाएंगे। आराम पूर्वक लंबा धीमा गहरा श्वास लें, लंबा धीमा गहरा श्वास छोड़ें। अब यहां से हम लोग करने जा रहे हैं धनुरासन।
धनुरासन के लिए आपने अपने दाहिने पैर को मोड़ना है और अपने एंकल को पकड़ने का प्रयास करना है। ऐसा ही हम करेंगे दूसरे पाँव से, अपने लेफ्ट लेग को मोड़ेंगे और एंकल को पकड़ने का प्रयास करेंगे। यदि नहीं पकड़ सकते हैं तो आपको यहाँ पर स्टेप की ज़रूरत पड़ेगी। जो हम लोग योग में स्टेप यूज़ करते हैं उससे अपने पैर को आप बांध दें। यदि योग स्टेप नहीं है तो फिर कोई चुन्नी इत्यादि, रस्सी थोड़ा सा हो सकता है कि आपके लिए हार्ड हो, तो आप कोई चुन्नी इत्यादि या फिर कोई ऐसा कपड़ा हो उसको अपने पैर पे बांध लें और फिर इसको पकड़ लें ऐसे करके। ऑलराइट, तो यहाँ से हमने माथे को ज़मीन पर रखना है, अपने कंधों को पीछे की तरफ को रोल बैक करवाना है। श्वास को भरते हुए धीरे से सिर को उठाएंगे, चेस्ट को उठाएंगे और अपने घुटनों को ऊपर उठाएंगे, थाइस को उठाएंगे, सामने को देखेंगे, रुकेंगे यहाँ पे। बहुत ज़्यादा ऊपर नहीं आना, जितना आप आराम से आ सकते हैं उतना ही उठना है आपने। रुके रहें, श्वास प्रश्वास चलती रहेगी, यानी कि ब्रीदिंग करते रहें। अब धीरे से नीचे को आ जाएंगे। इसी को ही हम लोग एक बार और करेंगे। तैयार हो जाएं दोबारा से। श्वास को भरते हुए सिर को उठाएंगे, चेस्ट को उठाएंगे, पैर को ऊपर उठाएंगे, रुकेंगे, रुके रहें। बहुत सुंदर, रुके रहेंगे, रुके रहेंगे। घुटनों को ज़्यादा फैलने ना दें, घुटनों को पास में रखें। रुके रहें, रुके रहें। अब धीरे से नीचे आ जाएंगे। पैरों को धीरे से छोड़ दें, हथेली को चेस्ट के पास में ला करके पुश करेंगे और धीरे से उठ करके बालासन की स्थिति में चले जाएंगे। बालासन की स्थिति का मतलब है कि आपको पहले तो घुटनों को पास में लाना है और अपने पैर के अंगूठों को मिलाना है और आगे से घुटनों को फैला लेना है। फिर अपनी एड़ियों के पास आकर के बैठना है, सामने को देखना है, लंबा श्वास लें और लंबा श्वास छोड़ते हुए हाथों को आगे लेके जाएं ताकि बैक पे एक अच्छा सा स्ट्रेच आ जाए। हाथ आपके शोल्डर लेंथ से ज़्यादा खुलेंगे। अच्छे से स्ट्रेच के बाद अपने चेस्ट को नीचे लेके जाएं, फिर माथे को। लंबा धीमा गहरा श्वास लें, लंबा धीमा गहरा श्वास छोड़ें। इस तरह से आपकी श्वास और प्रश्वास की जो प्रक्रिया है वो चलती रहेगी। बहुत सुंदर। अब धीरे से हाथों का सहारा लेते हुए धीरे धीरे आपने ऊपर आ जाना है। ऊपर आने के बाद आप चाहें तो यहाँ पर एक सिंपल सा स्ट्रेच कर सकते हैं। उसके लिए मैं आपको बतलाता हूँ किस तरह से आपने करना है। सबसे पहले आपने क्रॉस लेग सिटिंग में बैठ जाना है और फिर शरीर को जैसा हमने स्टार्टिंग में किया था ऐसे ही शरीर को आपने पहले अपने दाएँ तरफ को मोड़ना है और फिर बाएँ तरफ को मोड़ना है। उसके अलावा एक और स्ट्रेच यहाँ पर आता है, उसके लिए आपने घुटने के बल आना है इस तरह से, टेबल टॉप पोजीशन जिसे कहते हैं हम लोग, और फिर यहाँ पे आपने अपने बाएँ हाथ को सामने लेके जाना है, थोड़ा बीच में रखना है, मिडिल पे। श्वास को भरते हुए दाएँ हाथ को बगल पे स्ट्रेच करवाएँगे, श्वास को छोड़ते हुए अपने दाहिने हाथ यानी कि राइट आर्म को लेफ्ट आर्म के नीचे से निकालेंगे पीछे की तरफ, सिर को नीचे रख लें। फिर अपने लेफ्ट आर्म को थोड़ा पास ले आए अपने राइट के और अपने लेफ्ट पाम पे प्रेशर दें ताकि आप अपने राइट आर्म को थोड़ा और लेफ्ट की तरफ स्ट्रेच करवा पाएँ। रुकेंगे यहाँ पर कुछ क्षण। यदि आपके शोल्डर में पहले से जकड़न है, ज़्यादा पेन है, डिस्कम्फर्ट आपको लगता है तो फिर कम कम करें, ज़्यादा खींचे नहीं अपने हाथ को। अगर फिर भी आपको लग रहा है तो फिर बैठ के जो हमने ट्विस्ट मैंने पहले बताया था उसी में जा कर के होल्डिंग करें। बहुत सुंदर। आप हथेली पे दबाव बनाएं अपनी लेफ्ट हथेली पे, यानी कि लेफ्ट पाम को प्रेस करेंगे, श्वास को भरेंगे, वापस से टेबल टॉप की पोजीशन में आ जाएं, श्वास को छोड़ें, फिर अपने राइट आर्म को स्ट्रेच करेंगे सामने को, मिडिल पे रखें, श्वास को भरते हुए लेफ्ट को साइड में लेके जाएंगे, श्वास को छोड़ते हुए लेफ्ट आर्म को राइट आर्म के नीचे से निकालेंगे और सिर को नीचे। फिर हम राइट आर्म को पास में ले आएंगे अपने लेफ्ट के और अपने लेफ्ट आर्म को और स्ट्रेच करवाएंगे राइट साइड को, ताकि और अच्छा सा ट्विस्ट हो जाए यहाँ पे। आरामपूर्वक लंबा धीमा गहरा श्वास लें, लंबा धीमा गहरा श्वास छोड़ें। बहुत सुंदर। अब यहाँ पे आपको श्वास को भरते हुए अपने राइट पाम को प्रेस करना और धीरे से ऊपर को आ जाना है, श्वास को छोड़ना है और फिर हम लोग पलती मार करके बैठ जाएंगे। यदि अभी भी आपकी बैक रिलैक्स नहीं हुई है तो आपको फिर रोलिंग करना चाहिए, आगे पीछे रोल करना अपनी मैट पे, घुटनों को मोड़ करके लुढ़कें थोड़ा सा, इससे आपकी बैक में अच्छी सी मसाज हो जाएगी। ऑलराइट, फिर आपने बैठ करके यहां से मेरे साथ में नाड़ी शोधन प्राणायाम, one of the most powerful and most beneficial pranayama in yogic system. इस प्राणायाम को हम लोग करने जा रहे हैं। अच्छे से विधि को समझ लें कि किस तरह से ये विधि चलती है, ध्यानपूर्वक देखना है और समझना है। प्रैक्टिस को करने के लिए आपने इस तरह से मुद्रा बनानी है, जिसे हम लोग नासिकाग्र मुद्रा या और इसके कई अन्य नाम भी हैं। फिलहाल मुद्रा की स्थिति देख लीजिए। इसमें क्या करना है, हमारी जो आखिरी की दो उंगली है, रिंग फिंगर और लिटिल फिंगर, ये हमारे थंब के टिप के साथ जाके मिलेंगी। हमारी जो मिडिल फिंगर है और इंडेक्स फिंगर है, एक सीधी खड़ी रहेगी। और जब आप इस मुद्रा का प्रयोग करते हैं तो मिडिल फिंगर को आप दोनों भौहों के बीच में, यानी कि आईब्रोज के बीच में, थर्ड आई के ऊपर रख देते हैं। फर्स्ट फिंगर जो आपकी इस तरह से लिफ्ट रहती है और आप अपने थंब से राइट नोस्ट्रल को ब्लॉक करते हैं ताकि आप लेफ्ट नोस्ट्रल से श्वास को अंदर ले पाएँ। और फिर अपने आखिरी की जो दो उंगलियां आपके रिंग फिंगर है, लिटिल फिंगर है, इनसे आप अपनी लेफ्ट नोस्ट्रल को ब्लॉक करते हैं ताकि राइट से आप श्वास को बाहर छोड़ पाएं।
ओके, इस तरह से ये मुद्रा का प्रयोग होता है। अब पूरी विधि को और अच्छे से समझ लें। यहाँ पे मैंने अपने बाएं हाथ को ज्ञान मुद्रा पे बना रखा है, यानी कि मेरी जो इंडेक्स फिंगर है और थंब है, इसके टिप एक दूसरे के साथ मिलेंगे और हथेली ऊपर की तरफ को देखेगी और इस तरह से रखा रहेगा। यहाँ पर जब आपकी प्रैक्टिस स्टार्ट होगी तो आपने राइट नोस्ट्रल को ब्लॉक करना है, लेफ्ट नोस्ट्रल से आपने लंबा धीमा गहरा श्वास लेना है। श्वास जब पूरा अंदर आ जाए तो फिर आपने श्वास को रोकना है। कुछ देर रोकने के बाद फिर धीरे से श्वास आपने अपने राइट नोस्ट्रल से बाहर छोड़ना है। फिर श्वास जब पूरा बाहर आ जाए फिर राइट नोस्ट्रल से श्वास को लेंगे, फिर दोनों नाक को बंद करके श्वास को रोकना है। और फिर लेफ्ट नोस्ट्रल से श्वास को धीरे धीरे बाहर छोड़ देना है। इस तरह से प्रैक्टिस चलेगी। ध्यानपूर्वक सुने, left to right, right to left, ये आपका एक राउंड होता है। बाएं से लेफ्ट नोस्ट्रल से श्वास को लेना, राइट नोस्ट्रल से छोड़ना, राइट से लेना और लेफ्ट से छोड़ना, ये एक राउंड होता है। ऐसे आपने स्टार्टिंग में छह राउंड करने हैं कम से कम, और फिर बढ़ा करके जैसे आपकी एक वीक की या डेढ़ वीक की प्रैक्टिस हो गई है, फिर इसे बढ़ा करके आपने छः से आठ राउंड, आठ से दस राउंड और लगभग आप पंद्रह बीस राउंड तक जा सकते हैं मैक्सिमम। पर आपको ये समझ लीजिए कि आठ से दस राउंड जब आप आ जाएंगे तो कम से कम दो महीना तीन महीना उसी उसी आठ से दस राउंड के अंदर रहना रहना दो महीना तो कम से कम मान लीजिए, फिर उससे ऊपर आपने धीरे धीरे बढ़ना है। अब यहाँ पर जो विधि थी इसमें क्या किया हमने, लेफ्ट नोस्ट्रल से श्वास को लिया और फिर रोका, इसे कहते हैं हम लोग अंतर कुंभक, श्वास को लेकर के रोकना, फिर छोड़ा, छोड़ने के बाद हमने श्वास को नहीं रोका है, रोकना भी नहीं आपने। फिर आपने श्वास को भरना है, फिर लेने के बाद फिर रोकना है, जैसे कि हम लोग राइट से ले रहे हैं फिर रोक रहे हैं, फिर लेफ्ट से छोड़ करके इस राउंड को पूरा कर रहे हैं। तो इस तरह से ये प्रैक्टिस होगी। बिगिनिंग में आपने सिंपली ये देखना है कि कितना लंबा आप ले सकते हैं, इजीली आप लें, फिर रोके जितना देर रोक सकते हैं आराम से, और आराम से जितना देर छोड़ सकते हैं छोड़ें। परंतु जब आपकी प्रैक्टिस अच्छी होने लगे कुछ समय बाद, कुछ दिनों बाद या कुछ हफ्ते के बाद, तो आपने फिर अपने श्वास को काउंट करना स्टार्ट करना है। आपने फाइव काउंट या फिर फाइव सेकंड का काउंट रखना है या फिर फाइव काउंट रखना है, जिसे जिसको आप स्लो भी कर सकते हो फास्ट भी कर सकते हो अपनी ब्रेथ की लेंथ के अकॉर्डिंग। तो फाइव काउंट करना है लेने में, उतना ही काउंट करना है रोकने में, उतना ही काउंट करना है छोड़ने में। ऐसे करके आपने फाइव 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 पे ये अपनी ब्रेथ को एक डायरेक्शन देना स्टार्ट करना है।
यदि बिगिनिंग में श्वास को रोकना आपके लिए बहुत ज्यादा सफोकेटिंग हो रहा है तो बिना श्वास रोके इस प्राणायाम को करें। सिर्फ लें और छोड़ें, लें और छोड़ें, रोकना नहीं है। हाँ, अगर रोक पा रहे हैं तो तब स्टार्ट करें, नहीं तो पहले लें और छोड़ें, एक हफ्ते तक करेंगे। जब आपकी ब्रीदिंग बेटर होने लग जाए उसके बाद फिर आपने कुंभक स्टार्ट करना है, इनकी श्वास को रोकना स्टार्ट करना है एक हफ्ते के बाद। फिर उसके एक हफ्ते के बाद फिर काउंट ऐड करें। इस तरह से प्रैक्टिस को धीरे-धीरे आपने बढ़ाना है ताकि आप ग्रेजुअली अपने प्रैक्टिस को इंप्रूव कर पाएं और बेनिफिट को भी आप अपने जीवन में अच्छे से देख पाएं। तो चलिए, आपको मैं यहां पर पूरा समय देता हूं, आप अपना समय लेते हुए इस प्राणायाम के अभ्यास को करें। कम से कम सिक्स राउंड प्रैक्टिस करना है और प्रैक्टिस के दौरान आपकी आंखें बंद रहेगी, पूरा ध्यान आपके श्वास और प्रश्वास की प्रक्रिया पर रहेगा। स्टार्टिंग में आपको ध्यान अपने टिप पे लगाना है, टिप ऑफ द नोस्ट्रल, ये वाला जो हिस्सा है इस पे लगाना है कि श्वास किस तरह से अंदर को आ रही है, आपकी नाक को छूते हुए कैसे अंदर को आ रही है, कैसे छूते हुए बाहर को जा रही है। फिर एक हफ्ते बाद आपको ध्यान लगाना अपने हृदय चक्र पे, आप चाहें तो अपने गले वाला जो हमारा विशुद्धि चक्र होता है, थ्रोट चक्र जिसे कहता है, उस पर भी आप लगा सकते हो। और फिर अपने आज्ञा चक्र पे लगाना है। बिगिनिंग पे लगाएंगे तो हो सकता है आपको सिर्फ भारी लगे, तो धीरे धीरे ही अपनी प्रैक्टिस को नीचे से ऊपर को बढ़ाना। आप चाहें तो आपको लगता है आपका स्टमक वाला हिस्सा थोड़ा सा वीक रहता है, यहाँ पर प्राणिक एनर्जी इंबैलेंस्ड है, तो आप अपने नाभि चक्र पर भी ध्यान लगा सकते हैं प्राणायाम के दौरान। परंतु स्टार्टिंग के वन वीक नाक के आगे वाले हिस्से पर ध्यान लगाना है। बस इतना करके आपको ये प्रैक्टिस करनी है। उसके बाद आप चाहें, अगर आपके पास समय हो तो शवासन जरूर करें। शवासन आपने ज़्यादा देर तक नहीं रुकना है, पाँच से दस मिनट मैक्सिमम। और इसे आप चाहें तो दो मिनट का भी छोटा सा शवासन कर सकते हैं, परंतु पूरा रिलैक्सेशन आपको देना है। जितना भी देर आप करें आपको पूरी तरह से रिलैक्सेशन देना है। इस तरह से ये आपकी प्रैक्टिस कंप्लीट हो जाएगी जिसे आपने हर दिन करना है। तो चलिए अभी तक के लिए इतना ही और मिलता हूं आपको नेक्स्ट डे स्टार्टिंग के साथ में। नमस्कार।